महेंद्र सेंग धोनी बड़ा नाम बड़ा कद और उतना ही बड़ा सर पर ताज महेंद्र सेंग धोनी अपने फैशन सेंस के लिए जाने जाते हैं चाहे उनका हेर कट हो चाहे उनका ड्रसिंग सेंस माही हर चीज में नंबर बन है महिंदर सिंग धूनी अपने हेरकट के लिए तो सबसे जाने जाते हैं क्योंकि जब महिंदर सिंग धूनी ने साल 2004 में टीम इंडिया में एंट्री की ती डेब्यू किया था उस वक्त माही लंबे-लंबे बाल रखते था उनके लंबे-लंबे-लंबे बालो को देखकर उनके फैंस बेकाबू तो होई जाते थे खेलते थे तब वो माही का आइकॉन था नंबे बालो वाला नंबर साथ की जर्सि महिंद्र सिंग धोनी लेकिन उसके बाद जब माही ने अपना बाल कट वाया तो धोनी चोटे बालो में भी बहुत ही धासु धासु एरकट रखें बहुत ही कमाल के लगते हैं महिंद्र सिंग धोनी और महिंद्र सिंग धोनी अपने बालों पर एक्स्परिमेंट करते ही रहते हैं वो जब भी मैच कहले जाते हैं उससे पहले एक बार अपने haircut को जरूर लेते हैं अपने haircut जरूर कराते हैं और माही कभी दाड़ी बढ़ा लेते हैं तो कभी बाल बढ़ा लेते हैं महिंदर सिंग धोनी फैशन सेंस के तो महीरहीं धनी भी है लेकिन महिंदर सिंग धोनी ने इस बार फिर से IPL में अपने कमबैक को लेकर मैदान से पहले वो सलून गए और महिंदर सिंग धोनी ने हैर कट लिया याने कि जो hair stylist है सपना भाववनानी उन्होंने अपने दोस्त महिंदर सिंग धूनी की वापसी पर लिखा मेरे दोस्त बहुत खुशी होगी तो मैं IPL में देखते खेलते हुए सुत्रों की माने तो धूनी एक मार्च को कैम में प्रैक्टिस तो करेंगे दो अफ़ते प्रैक्टिस करने के बाद वो चार-पांच दिन की छुट्टी रहेंगे और IPL के शुरू होने से पहले वो फिर जोईन कर लेंगे आपको बता दे कि महिंदर सिंग धूनी ने नया हैरकट लिया है और इस बार तो उन्होंने मूच भी रखी आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि महिंदर सिंग धूनी की मूच और हैरकट उन्होंने लिया है महिनरे सिंग दोनी ने मूच रखा तो यानि कि आप तयार हो जाएए इस बार ये शेर संगम अफ़तार लेने वाले हैं नेक्स्ट ना एने स्पोर्स के रिपाउट